नमस्ते, केम छो मजामा। तो मैं आज संडे एंजॉय कर रही थी तो मैं आ गई हूँ इस्कॉन टेंपल भगवान जी के दर्शन करने। तो देखिए कितना रश है। तो हमें ना कुछ दो बजे तक पहुँचे थे यहाँ पर, क्योंकि संडे को बहुत ज़्यादा लेट हो चुका था घर के काम में एंड फिर मम्मी का एंड मेरे को निकलने में। तो चलो फिर हमने दर्शन कर लिया और हम यहाँ से निकल चुके हैं। और जैसे कि मैं मैं थोड़ा वीडियोस बना रही थी मम्मी के साथ, मम्मी को दिखा रही थी कि मम्मी चलो घूमते हैं। मम्मी बोलती नहीं नहीं मैं नहीं आऊँगी वीडियो में। तो फिर मैंने बोला नहीं आ जाओ। फिर मैं ना मैंने बोला ठीक है चलो कोई ना, मैं ही अकेले बना लेती हूँ और सबको रिकॉर्ड कर लेती हूँ ताकि मैं आपको भी दिखा सकूँ। वो देखो वहाँ पे गौशाला कितना औसम दिख रहा है और अंदर से सब आ, कितना अच्छा डेकोरेशन हुआ है। और फ़िलहाल तो मंदिर क्लोज़ हो चुका था, पर्दा बंद हो चुका था क्योंकि बहुत लेट हो चुके थे। तो मैंने स्कार्फ बांधा था क्योंकि मैं काली ना हो जाऊँ, तो मैंने बोला चलो यहाँ पे मैं निकाल ही लेती हूँ। तो मैंने अपने स्कार्फ को निकाल लिया था और मैं थोड़ा सा करने लगी ब्लॉगिंग चटर पटर आपके साथ। तो मम्मी और मैं ऐसे निकलने लगे मंदिर के बाहर से। उसके बाद हम जा रहे थे कुछ ख़रीदने। जैसे कि मेरा पूरा दिन ख़रीदने में चला गया। मैं आपको दिखाऊँगी कि मैंने कहाँ कहाँ गई, क्या क्या करी, क्या क्या मैंने ख़रीदा और कहाँ कहाँ मतलब बहुत घूमे मैं तो आज बाबा संडे को तो मेरी हालत ख़राब हो गई। पीछे देखिए कितने लोग सेल्फी निकाल रहे और फ़ोटोज़ खींच रहे, बहुत कुछ है यार यहाँ पे, बहुत मज़ा आता है यार, आप भी आना। तो फिर है ना हम आते आते वड़ा पाव ख़रीद लिए। तो फिर है ना मैंने अंकल को पूछा, अंकल हम अगर यहाँ से थोड़ी चले जाएँगे तो वड़ा पाव ख़त्म तो नहीं हो जाएगा? तो बोलते नहीं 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 आप आराम से आइए, क्योंकि मेरे को डर लग रहा था, एक तो भूख लगी थी, तो फिर मैंने बोला वड़ा पाव ख़त्म ना हो जाए। तो वो कैसे तल रहे थे, तो मैं जस्ट मैंने शूट कर लिया, रिकॉर्ड कर लिया थोड़ा सा दिखाने के लिए। तब मैं अंकल से थोड़ा सा बात करूँगी, आप देखिए देखिए अंकल जी मैं आपसे वड़ा पाव ख़रीद रही हूँ, तो फिर मैं थोड़ी सी चली जाऊँगी तो ख़त्म तो नहीं हो जाएगा ना? बोलते नहीं यार अब जाके आओ, मेरे को मिरर देखना था तो मैं साइड में चली गई। तो मैंने बोला चलो बीच बीच में अपना भी फेस दिखाती रहती हूँ आपको, वरना आप बोलोगे क्या है, कौन है, कौन रिकॉर्ड कर रहा है। तो मैंने बोला चल दिखा देती हूँ। फिर है ना मैं चली गई मिरर के शॉप में। ये देखिए ब्रिज के ऊपर गाड़ी जा रही है। तो फिर है ना आ, मैंने एक मिरर देखा, मुझे चाहिए था, तो ये बहुत छोटू सा था और ये अंकल बहुत रूड बात करने लगे कि ऐसा नहीं ऐसा होता है। हमने पूछा यार सिर्फ मिरर ही तो चाहिए, इतना रूड बात करे। तो मैंने बोली चलो यार हम जाते हैं, अब हमें नहीं चाहिए। उसके बाद हम वहाँ पे बोल के आए थे हमारा पार्सल कर देना, तो हमने यहाँ पे कांदे के पकौड़े और वड़ा पाव को पार्सल ले लिया था ताकि मैं और मम्मा घर पे जाके आराम से खा सके। उसके बाद हम चले गए बेकरी, मुझे चाहिए था बटर, तो मैंने ख़रीद लिया था बटर ताकि मैं ना घर में यम्मी यम्मी पाव भाजी और सब कुछ बना सकूँ, क्योंकि बटर के बगैर तो मज़ा ही नहीं आता। तो फिर देखो मम्मी यहाँ पे फिर मनी वगैरह दे रही, तो मैंने बोला चलो मैं फिर से अपना फेस दिखा देती हूँ आपको थोड़ा सा। फिर हम यहाँ से निकल चुके थे और चले गए पनीर शॉप में, क्योंकि आज रात को पालक पनीर बनेगा। तो मम्मी बोली चलो पालक पनीर ख़रीद लेते हैं, पालक तो हमने कल ख़रीदा ही था, कल मार्केट में गए थे। तो फिर हमने पनीर पनीर ले लिया।
तो उसके बाद अंकल ने भी बहुत हाइजीन तरीके से पनीर दे दिया और मम्मी कुछ क्वेश्चन कर रही थी तो मैंने वो सब हो गया। उसके बाद मम्मी लेने लगी आलू। तो फिर देखिए मम्मी कैसे आलू ले रही है। मैंने बोला, यार बस करो ना, मुझे बहुत अभी बोर हो रहा है, घर पे जाना है। तो मम्मी ने बोला, अभी थोड़े काम रह गए, ये भी निपटा के मैं घर चलते हैं। तो फिर उससे भी हम निकल गए। तो मुझे बहुत प्यास लग गई थी तो हमने जूस ले लिया। तो मैंने बोला, यार मुझे यहाँ पे नहीं पीना। तो मैंने पार्सल ले लिया, क्योंकि मुझे वो ग्लास में अच्छा नहीं लगता ऐसा पीना। और घर पे जाके मैं आराम से पकौड़े और जूस पीऊँगी ना यार, ऐसा थोड़ी है कि अकेले यहाँ पे जूस पी लूँ। उसके बाद मैं निकल गई, मम्मी को चाहिए था मेडिसिन। तो हमारे लास्ट काम बचा था और हम चले गए मेडिसिन लेने। तो मैं देख रही हूँ कि मम्मी आ रही कि नहीं, मम्मी पीछे से आ रही है कुछ बोलते बोलते, लेकिन मैंने बोला चलो तुमको पीछे से रिकॉर्ड करती हूँ। फिर भी रास्ते में मिल गया मम्मी को ग्रीन वेजिटेबल्स, तो मम्मी ने ले लिया ये सोया। और ये अंकल बहुत ज़्यादा रूड थे, ये हमें प्लास्टिक भी नहीं दे रहे थे, बोलते हैं और मम्मी ने पूछा धनिया क्या भाव है, जो कि मार्केट में चल रहा है दस रुपये का, तो ये बोलते पचास रुपये पिंडी। अरे इनको देना ही नहीं तो सीधा बोल देना यार, इतना रूड, इतना रूड थोड़ा होने की ज़रूरत है किसी कस्टमर के साथ, ऐसे नहीं होना चाहिए। अगर आप भी कोई वेजिटेबल वाले हो तो फिर ऐसे किसी के साथ रूड नहीं होना, ये बहुत बुरा लगता है, ऐसे कस्टमर के साथ बात नहीं करना चाहिए। फिर हम निकल चुके हैं मेडिसिन लेने, तो फिर मम्मी को देख रही हूँ, मम्मी पीछे पीछे आ रही थी और मैं आराम से जा रही थी। फिर मैं पहुँच गई मेडिकल और हम ले रहे थे मेडिसिन। तो यहाँ पे ये लास्ट काम था बच्चा और मैं शूट करी तो ये भैया भी मुझे शूट करने लगे शायद, पता नहीं, पर वो मेरा ही वीडियो निकालते। फिर मिलेंगे ऐसे वीडियोज़ के साथ और डेली ब्लॉगिंग के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव।